हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आएंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में एक भी प्रश्न आपसे गलती ना हो। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला सवाल है। देखिए, नंबर वन का सवाल है कि क्या भूलूं क्या याद करूं या नीड़ का निर्माण फिर किस लेखक की रचना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका इसका सही जवाब होगा बी हरिवंश राय बच्चन। ठीक है, तो क्या भूलूं क्या याद करूं किसने लिखा है? फ्रेंड्स, हरिवंश राय बच्चन ने लिखा है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काल है। देखिए, ऑप्शन है अट्ठारह सौ सत्तर ईस्वी, अट्ठारह सौ अस्सी ईस्वी, उन्नीस सौ ईस्वी या अट्ठारह सौ अड़सठ ईस्वी। तो फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो फ्रेंड्स, सरस्वती जो पत्रिका का प्रकाशन काल माना जाता है उन्नीस सौ ईस्वी से माना जाता है। तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, तीसरा नंबर का सवाल कि सन्नाटा के लेखक है। वीवीआई प्रश्न फ्रेंड्स। ठीक है, ये आपके एग्जाम में जितने भी प्रश्न करा रहे हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सन्नाटा के लेखक हैं, जिसका ऑप्शन है अज्ञेय, जैनेन्द्र कुमार, रामवृक्ष बेनीपुरी, वासुदेव शरण अग्रवाल। तो फ्रेंड्स, सन्नाटा के लेखक किसे माना जाता है? तो इसमें से इसका सही जवाब होगा रामवृक्ष बेनीपुरी। तो इसका सही जवाब आपका है सी। ठीक है, आपके सामने अगला सवाल जो कि वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, आप पेपर देखे होंगे तो उसमें देखे होंगे कि नमक का दरोगा की कहानीकारक है, यानी कि ये कितने बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि नमक का दरोगा के कहानीकारक कौन है। ऑप्शन है जैनेन्द्र कुमार, जयशंकर प्रसाद, मुंशी प्रेमचंद्र, महादेवी वर्मा। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का आपका सही जवाब है मुंशी प्रेमचंद्र। तो नमक का दरोगा के कहानीकारक कौन है फ्रेंड्स? मुंशी प्रेमचंद्र हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी थी? तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब बताइए, आपके सामने ऑप्शन है। तो फ्रेंड्स, आचार्य महावीर प्रसादी प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका जो है सरस्वती है। तो इसका सही जवाब होगा सरस्वती। फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी आपको बताए हैं कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काल कब से माना जाता है, तो ये इसका माना जाता है उन्नीस सौ ईस्वी से। इसको भी आप साथ में याद रखिएगा, कब से माना जाता है फ्रेंड्स? उन्नीस सौ ईस्वी से। चलिए अगले सवाल को देखते हैं जो छठवां नंबर का सवाल है आपके सामने देखिए आदिकाल की प्रमुख रचना का नाम है, जिसका ऑप्शन है पृथ्वीराज रासो, पद्मावत, इंद्रावती या ज्ञानदीप। तो फ्रेंड्स देखिए आदिकाल की जो प्रमुख रचना का नाम है तो इसका ऑप्शन में कौन सा सही होगा फ्रेंड्स, तो इसका जवाब बताएं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा पृथ्वीराज रासो। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब है पृथ्वीराज रासो। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि रसखान कवि ने किस भाषा में रचनाएं की, ठीक है, जिसका ऑप्शन खड़ी बोली में की, पिंगल में की, फारसी में या ब्रज भाषा में। तो फ्रेंड्स देखिए रसखान कवि ने किस भाषा की रच, किस भाषा में रचना की, तो ब्रज भाषा में रचना की। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आठ नंबर का सवाल है कि ग्रंथि के कवि का नाम है, ठीक है, यानी ग्रंथि के कवि का नाम क्या है, जैसे ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंद पंत या निराला। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा सुमित्रानंद पंत। तो ग्रंथि के कवि का नाम क्या है फ्रेंड्स, सुमित्रानंद पंत। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि नीरज के रचयिता का नाम है, वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स ये भी, कि नीरज के रचयिता का नाम क्या है, जिसका ऑप्शन है पढ़ लीजिए आप, जयशंकर प्रसाद, निराला, महादेवी वर्मा या डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा महादेवी वर्मा। तो नीरज के रचयिता का नाम क्या है फ्रेंड्स, महादेवी वर्मा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि हास्य रस का अस्थाई भाव है। देखिए अब हास्य रस और करुण रस दो ही रस होते हैं जो आपके पेपर में आएंगे। हास्य रस का स्थायी भाव बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए हास्य रस, देखिए इसके शब्द से ही आप ऑप्शन पहचान पहचान सकते हैं। जैसे यहाँ पे ऑप्शन दिया उत्साह, हास, भय, शोक। तो फ्रेंड्स देखिए हास्य से आप पहचान लीजिएगा इसका स्थायी भाव क्या होता है, हास होता है। तो इसका सही जवाब होगा हास। फ्रेंड्स यहाँ पे इसको साथ में याद रखिएगा, ये भी पूछता है कि करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, करुण रस, ठीक है। तो करुण रस का स्थायी भाव पूछेगा तो क्या बताएंगे आप, शोक बताएंगे। और यही दो आपके पेपर में आएंगे, या हास्य रस आएगा या करुण रस आएगा, यही दोनों में से आपको आएगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर का सवाल है जो कि वीवीआई प्रश्न है, ठीक है। क्या है प्रश्न कि किस रस को रसराज कहा जाता है, ठीक है। अब किस रस को हम रसराज कहा जाता है, तो ऑप्शन है हास्य, श्रृंगार, वीर, शांत। देखिए फ्रेंड्स रसराज जो कहा जाता है यानी रसों का राजा किसे कहा जाता है, तो श्रृंगार रस को कहा जाता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा श्रृंगार, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अलंकार से है, जो बारह नंबर का सवाल है कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। आपको अलंकार के बारे में बताना है। तो अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, ऑप्शन है चार होते हैं, दो होते हैं या तीन होते हैं या पांच होते हैं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा सी, तीन होते हैं। अलंकार कितने प्रकार के होते हैं फ्रेंड्स? तीन। ठीक है, आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है। देखिए आपका अलंकार से ही संबंधित है। यहाँ पे तेरह नंबर का सवाल है कि मुख मयंक सब मंजू मनोहर पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ठीक है, जिसका ऑप्शन उपमा अलंकार है, इसमें उभय अलंकार है, रूपक अलंकार है या अनुप्रास अलंकार है। तो फ्रेंड्स इसमें से जो ऑप्शन आपको सही लगे उसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए। तो मुख मयंक सब मंजू मनोहर पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप हैं चौदह नंबर का सवाल जो है, चार चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं? देखिए ऑप्शन है सममात्रिक छंद कहते हैं, विषम मात्रिक छंद कहते हैं या अर्ध सममात्रिक छंद कहते हैं। देखिए फ्रेंड जब इसको आप पढ़ेंगे ना तो इसी में आपका आंसर छिपा है कि चार चरणों में समान मात्रा, देखिए समान मात्रा वाले छंद को जब समान का है तो सममात्रिक छंद होगा, तो इसका सही जवाब आपका होगा ए। तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिसका आंसर उसके प्रश्न में ही छिपा रहता है, यदि आप ध्यान से पढ़ेंगे तो उसका आंसर आप दे लेंगे। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। पंद्रह नंबर का सवाल है कि छंद का शाब्दिक अर्थ होता है, आपको बताना है कि छंद का अर्थ क्या होता है। ठीक है, जैसे ऑप्शन है बंधन, आभूषण, चमत्कार या कोई नहीं। तो छंद का शाब्दिक अर्थ होता है फ्रेंड्स बंधन होता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब आपका होगा ए। ठीक है, चलिए आपका पंद्रह नंबर का होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है जब कोई शब्द दिया होता है उसके प्रारंभ में कोई शब्दांश जुड़ा होता है तो वो उपसर्ग कहलाता है। और उपसर्ग क्या होता है कि शब्द के प्रारंभ में जुड़ा होता है। ठीक है, तो यहाँ उपसर्ग का प्रयोग किसमें हुआ? देखिए उपकार, लाभदायक, अपनापन, समझदार। तो देखिए इसमें जो आप इसको विग्रह करेंगे, देखिए उपकार, देखिए उपधनकार हो रहा है, उप पहले जुड़ रहा है ना, तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा ए। इसके अलावा और ऑप्शन का देखेंगे, देखिए लाभदायक, लाभधन दायक, तो इसमें लास्ट में जुड़ रहा है। अपनापन, ठीक, अपना धन पन, पन लास्ट में जुड़ रहा है, तो जब लास्ट में जुड़ेगा तो प्रत्यय कहलाता है। ठीक है, और जब प्रारंभ में जुड़ता है तो उसे क्या कहते हैं हम उपसर्ग कहते हैं। इसलिए इसका सही जवाब आपका होगा ए। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि उपसर्ग शब्द की व्युत्पत्ति हुई है, यानी उपसर्ग शब्द की इसमें ऑप्शन दिया है, इसमें से बताना है आपको किससे व्युत्पत्ति हुई है। इसका ऑप्शन ए है उपसर्ग प्लस ग, उप प्लस सर्ग, उ धन पसर्ग, उपस धन गर्ग। तो आपको इसका सही जवाब आपको मिले, देखिए उप, उपधन सर्ग होगा, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? उपधन सर्ग। तो इसकी व्युत्पत्ति किससे हुई है? उपधन सर्ग से। तो इसका सही जवाब आपका होगा बी।
आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, देख लीजिए यहाँ पे अट्ठारह नंबर का है कि साहित्यिक में कौन सा प्रत्यय है। अब यहाँ साहित्यिक में बताना, ऑप्शन पहले ध्यान से पढ़िए। देखिए इक, इतिक, सा, क। देखिए साहित्यिक करेंगे तो आप देखेंगे प्रत्यय मतलब होता है कि इसके अंत में कौन सा शब्द जुड़ा है। तो साहित्यिक करेंगे तो लास्ट में साहित्यिक इक आ रहा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? ए होगा। ठीक है, आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि दासत्व में प्रत्यय, प्रत्यय मतलब क्या होता है अभी बताएं कि जो शब्द दिया रहेगा उसके अंत में क्या जुड़ा है। ऑप्शन पहले पढ़ लीजिए, त्व, सत्व, व, तो। देखिए दास प्लस त्व होगा, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? दास प्लस त्व, तो इसमें लास्ट में क्या जुड़ा अंत में त्व जुड़ा है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके अगले नंबर का सवाल है कि शताब्दी में समास है। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि समास दो ही पढ़ना है आपको, एक द्वंद्व पढ़ना है, एक द्विगु पढ़ना है। ठीक है, तो इन्हीं दोनों में से आपका आंसर होगा। ठीक है, बोर्ड में आप ध्यान से देखिएगा, आपको दो ही समास पढ़ना है, इसी दोनों में से कोई आंसर होगा। ठीक है, आपको कर्मधारय और तत्पुरुष तो पढ़ना नहीं है, तो इन्हीं दोनों में से कोई होगा। देखिए शताब्दी में समास होगा, तो फ्रेंड्स शताब्दी में देखिए क्या होता है कि इसका सही जवाब आपको होगा बी। शताब्दी में कौन सा समास होगा आपका? द्विगु। ठीक है, और फ्रेंड्स इसी तरह पूछ दे तिरंगा, त्रिभुवन, तो इसमें कौन सा समास होगा? इन सब में द्विगु समास होता है। ठीक है, और द्वंद्व का एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे रात दिन पूछता है, रात ऐसे दिन, पाप पुण्य, पाप पुण्य पुण्य, तो इस समय क्या होता है आपका द्विगु समास होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप दो ही समास पढ़ना है, इसी दोनों समासों के बारे में आप जानते रहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाने वाले बीस महत्वपूर्ण हिंदी के प्रश्न करवाए हैं। इन्हीं सभी प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न छपेंगे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का आप एक दो बार देख लीजिए, जिससे सभी प्रश्न आपको याद हो जाए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।